हमने मोड को इंस्पेक्शन या ऑब्जर्वेशन या सुपरविजन मेथड से पढ़ा था और वो एकदम बकवास मेथड होता है। वो इंडिविजुअल सीरीज़ में काम करेगा। जो डेटा सबसे ज़्यादा बार रिपीट होगा बच्चों, आप उसी को क्या बोलते हैं? मोड। ग्रुपिंग मेथड इसलिए बोला जाता है पढ़ने को क्योंकि many a time it happens कि आपको नज़र तो आ रही है फ्रीक्वेंसी किसी की ज़्यादा, बट रियलिटी में मोड होता ही नहीं है। तो कभी भी क्वेश्चन अगर discrete सीरीज़ का है या कंटिन्यूअस सीरीज़ का है, आपको हमेशा कौन सा मेथड यूज़ करना है? ग्रुपिंग मेथड। रेडी एवरीबॉडी? पक्का? चलिए तो सबसे पहले एक क्वेश्चन लिखते हैं बच्चों, जिससे हम इस कॉम्पोजिशन को समझेंगे। So please have a question. आपको क्वेश्चन नंबर 15 नज़र आ रहा होगा, मिल गया? क्वेश्चन नंबर 15 नज़र आ गया। चलिए तो इसी क्वेश्चन से हम मोड कैलकुलेट करेंगे। रेडी एवरीबॉडी? रेडी एवरीबॉडी भाई? चलो तो write down X that is income and F that is frequency. सबसे पहली वैल्यू क्या है भाई? 1200, 12, then it is 1600 and the frequency is 15। इसके बाद क्या है भाई? 1800, इट इज 16। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। फिर 2500 है और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है? 10। 2500 के बाद क्या है भाई? 3000, 3500 और 5000। करेक्ट? इसको लिख लीजिए झटपट फास्ट। जी लिख लिया, काव्या जी लिख लिया, समझ गए?
Yes sir. Yes sir.
अब ग्रुपिंग की कहानी स्टार्ट होती है। रेडी एवरीबॉडी? सबसे पहले दो दो वैल्यूज का टोटल होगा, फिर पहली वाली वैल्यू को छोड़ के दो दो का टोटल होगा। खोपड़े में बात गई, खोपड़े में बात गई। तो आपको एक पेज पे नोट्स यहाँ पे मैंने लिख के दिए हुए हैं, शायद आपको नजर आ रहे होंगे। कहाँ गए?
तो ये फॉर्मूला से और इससे दोनों से एक ही वैल्यू आती
नहीं, फॉर्मूला लगेगा कंटिन्यूअस सीरीज में, इंडिविजुअल सीरीज में कोई फॉर्मूला नहीं। डिस्क्रीट में सिर्फ ग्रुपिंग, नो फॉर्मूला। कंटिन्यूअस में पहले ग्रुपिंग होगी फिर फॉर्मूला लगेगा, क्योंकि कंटिन्यूअस में एक रेंज होती है, उसके बीच में मोड ढूंढना है आपको, तो वहाँ फॉर्मूले की जरूरत है।
अच्छा तो इसमें ग्रुपिंग करनी पड़ेगी।
क्या? हाँ, डिस्क्रीट में और कंटिन्यूअस में तो ग्रुपिंग करनी करनी है।
इसमें तो ग्रुपिंग
ठीक, तो आप टोटल छह कॉलम बनाएँगे। सबसे पहले कॉलम में आएगी आपकी फ्रीक्वेंसी, फिर पहले की दो दो वैल्यूज, फिर एक छोड़कर दो दो, आई रिपीट चलन, एक छोड़ के दो दो, उसके बाद तीन तीन वैल्यूज देनी है, फिर पहली छोड़ के सो कॉल्ड तीन, और फिर पहली दो छोड़ के तीन। खोपड़े में बात गई, पहले दो दो का, फिर पहली वाली छोड़ के दो दो, फिर सो कॉल्ड आपको तीन तीन वैल्यूज लेनी है। हमें चलन, तीन तीन वैल्यूज, फिर पहली छोड़ के तीन तीन, और फिर पहली दो छोड़ के तीन तीन, और फिर इसके बाद सर इसके बाद सबको छोड़ देना है।
रेडी एवरीबॉडी चलिए तो आ जाइए यहाँ पे फिर से। हमने कॉलम तो बनाए हुए हैं तो दो दो वैल्यूज़ हो गई। पहला छोड़ के दो दो, और उसके बाद क्या है? तीन तीन का टोटल फिर पहला छोड़ के तीन तीन, और फिर पहले दो छोड़ के तीन तीन। याद रहेगा? याद रहेगा भाई? तो कैसे आप टोटलिंग करेंगे? ध्यान से बातों को सुनिएगा बच्चों। दो दो का मतलब पहले ट्वेल्व और फिफ्टीन का टोटल देन सिक्सटीन और टेन का टोटल देन थ्री और सेवन का। सर ये टू ये अकेला छूट गया, इसका कोई टोटल नहीं होगा। ठीक? रेडी फिफ्टीन और ट्वेल्व का टोटल कितना चल रहा है? ट्वेंटी सेवन कोशिश करके बीच में लिखिएगा। सिक्सटीन और टेन का टोटल कितना है? ट्वेंटी सिक्स थ्री और सेवन का टोटल कितना है? टेन अब पहला वाला ट्वेल्व छोड़ दीजिए आप। आई रिपीट पहला वाला ट्वेल्व छोड़ दीजिए। फिफ्टीन और सिक्सटीन का टोटल करेंगे। टेन और थ्री का टोटल करेंगे एंड सेवन एंड टू का। तैयार सब लोग? तैयार सब लोग भाई? चलो ट्वेल्व छोड़ दो। Fifteen and sixteen is thirty one ten and three is what children thirteen and seven and two is what nine लिख दिया सबने? लिख दिया भाई सबने? चलिए। अब तीन तीन का total like twelve fifteen sixteen ten three seven what is the total of twelve fifteen and sixteen कुछ भी नहीं आएगा। फोर्टी थ्री टेन थ्री और सेवन का टोटल क्या है भाई? ट्वेंटी अब पहले वाला ट्वेल्व छोड़ दो और तीन तीन का टोटल कर लो। तो पहला ब्लॉक फिफ्टीन सिक्सटीन टेन का बनेगा बच्चों? What is fifteen sixteen ten forty one और थ्री सेवन टू ट्वेल्व अब पहले दो छोड़ दीजिए ट्वेल्व और फिफ्टीन जाए भाड़ में। सिक्सटीन टेन एंड थ्री का टोटल ले लीजिए बस। Twenty six and three twenty nine क्या हो गया भाई?
सिक्सटीन टेन और थ्री कैसे?
पहले दो छोड़ दिया आपने, फिर तीन तीन लेना है तो सिक्सटीन टेन थ्री आएगा ना। Sixteen ten three is twenty nine last के दो छूट गए। Is that clear is that clear समझ में आ गई यहाँ तक बात? अब अगला काम क्या है? काव्या जी, यहाँ तक कोई query Anushka ji people on the hot seat any query what's the next work to be done अगला काम यह है, मैं बड़ा की तू बड़ा।
No sir. No sir.
सीनियर मेंबर को ढूंढना है। फ्रीक्वेंसी में सबसे बड़ी वैल्यू क्या है बच्चों? सिक्सटीन यहाँ पे सबसे बड़ी वैल्यू ट्वेंटी सेवन यहाँ पे थर्टी वन यहाँ पे फोर्टी थ्री यहाँ पे फोर्टी वन और यहाँ पे ट्वेंटी नाइन इतना सबको समझ में आ गया? अब आप बनाएँगे एनालिसिस टेबल क्या बनाएँगे बच्चों? एनालिसिस टेबल कैसे बनेगा सर एनालिसिस टेबल? ध्यान दीजिएगा ध्यान दीजिएगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात वैल्यूज़ हैं। Twelve hundred, sixteen hundred, eighteen hundred, पच्चीस सौ, तीन हज़ार, पैंतीस सौ और पाँच हज़ार। सुनाई पड़ा? सुनाई पड़ा भाई। और इधर आप लिखेंगे फ्रीक्वेंसी, इस कॉलम को ए बोल देते हैं, इसको B, C, D and E, A, B, C, D and E. वो होता है ना न्यूज़पेपर में, मेरी कार में ये ये खासियत है, टिक लगाते जाते हैं, आपकी कार तो एकदम बेकार है, लोहे का डिब्बा है, वही काम करना है। फ्रीक्वेंसी में सबसे हाईएस्ट वैल्यू क्या नज़र आ रही थी बच्चों? 16। किसके सामने की फ्रीक्वेंसी है? 1800 को एक टिक मिल गया। इज दैट क्लियर? 1800 को एक टिक मिल गया, समझ गए? यही कंफ्यूजिंग होता है क्या? बड़ा फालतू सिस्टम है। इसलिए एप्पल ने तो स्मार्ट कैलकुलेटर बना दिया है। आप बस क्वेश्चन डालिए, बता देगा मोड क्या है कैलकुलेट करके। अभी उनके नए आईपैड में ये फीचर आया है। चले आगे। बट कल को आपको बनना है क्वालिटी कंट्रोल मैनेजर एप्पल का। आप कैसे चेक करेंगे फीचर सही है कि नहीं, जब आपको मैनुअल कैलकुलेशन आता होगा। ठीक, अगली हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी 27 है। किन दोनों को लेकर बनी थी? 12 एंड 15। किसके सामने है? 1200 और 1600। तो 1200 और 1600 एक टिक लगा दीजिए एक कॉलम के सामने। क्या नहीं, आदमी औरत सब करेंगे, ऐसी क्या बात है। बी कॉलम हाईएस्ट वैल्यू क्या है बच्चों? 31। कौन सी दो वैल्यूज को लेकर 31 बना था? 15 एंड 16। और इसके सामने फ्रीक्वेंसी क्या है? 1800 एंड 1600। तो बी कॉलम में एक टिक 1600 को दीजिए और एक 1800 को दीजिए। ठीक, 43 किसको किसको लेकर बना था टोटल? 12, 15 और 16। किसकी फ्रीक्वेंसीज हैं? 1200, 1600 और 1800। 1200 पे टिक, 1600 पे टिक और 1800 पे tick. Correct correct. D column 41 किसको किसको लेकर बना था भाई? 15, 16, 10। और ये किसकी फ्रीक्वेंसी थी? 1600, 1800 और 2500। तो यहाँ टिक करेंगे, यहाँ टिक करेंगे, यहाँ टिक करेंगे। और आखिरी 29 किसको किसको लेकर बना था भाई? 16, 10 एंड 3। और ये किसकी फ्रीक्वेंसी थी? 1800, 2500 और 3000। तो इट इज 1800, 2500 और 3000। अब सबसे ज्यादा फीचर्स किस गाड़ी में नजर आ रहे हैं? पापा से कहिए भाई खरीद ले। किसमें नजर आ रहे हैं सर? मारुति 1800 में। तो आपका सो कॉल्ड हाईएस्ट रैंक, इसको कितने मिले? One two three four five. इसको मिले सिर्फ टू, इसको मिले फोर, हाँ टोटल लिखना पड़ेगा, नीचे मेरे पास जगह नहीं, इसलिए मैं ऊपर लिख रहा हूँ। और इसको मिला वन। तो हाईएस्ट किसको मिला बच्चों? एटीन हंड्रेड। सर ऐसे ही पता लग रहा था, इसी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा थी, यहाँ तो पता लग रहा है कभी कभी फ्रीक्वेंसी सिक्सटीन सिक्सटीन दो बार आ जाएगी। तो ग्रुपिंग से ही आप एक तरह का परमुटेशन कॉम्बिनेशन कर रहे हैं मैथ्स का, कितने सो कॉल्ड कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं हाईएस्ट के।
सर तो मोड के हर क्वेश्चन डिस्क्रीट और कंटिन्यूअस का
डिस्क्रीट में सिर्फ इतना करना है, कंटिन्यूअस में आपको ये पता लग जाएगा 1800, वहाँ पे 1800 जैसा ये कुछ होगा, ये होगी मॉडल क्लास, फिर इसमें फॉर्मूला लगेगा एल वन प्लस जो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में सिखाया था।
फॉर्मूला
समझ में आ गई बात? लिख लिए झटपट फास्ट इसको। तो किसको सबसे ज्यादा वोट मिले भाई? 1800। तो मोड क्या हो गया? 1800। सर मीडियन भी 1800 है, ये तो कोइंसिडेंस था सिर्फ। समझ में आ गई बात?
सर फिर से
तो यहाँ पे मोड क्या होगा भाई? वेरी गुड, तो mode is 1800। Any doubts? Many doubts? चलिए।